Hey guys welcome back to Immortal Gaming. तो आज हम फिर से भाई pvp का एक और नया एपिसोड लेके आ गए और हमने पिछले एपिसोड में भाई रेड की थी, काफ़ी बढ़िया रेड थी, बट उसमें भाई इंडस्ट्रियल फोर्ज और वोल्ट डिस्ट्रॉय करना बाकी था। उसके लिए भाई अर्थोफ्लोरा टेम करने के लिए जा ही रहा था, बट मैं भाई पहले चेक करने गया था तभी भाई वोल्ट ही नहीं मिला और इंडस्ट्रियल फोर्ज का तो नामो निशान भी नहीं है, तो पता नहीं भाई किसी ने रेड कर दिया। और जिधर भाई हम सब ये टेरेट बेरेट बनाए थे उधर भाई एंक्लो था और हमारा भाई जो फैब्रिकेटर उधर ही था, तो सब कुछ डिस्ट्रॉय हो गया। इसलिए भाई मुझे इधर बनाना पड़ रहा है। जो हमारा टू बाई टू का बेस है उसके नज़दीक एक और टू बाई टू का स्ट्रक्चर बना लिया और उसमें अभी ये लगा रहा हूँ परफेक्टली, क्योंकि भाई मुझे एमओ बनाना है और भाई ज़्यादा एमओ बचा नहीं है टेरेट में, इसलिए भाई। और भाई हमने तीन टेरेट लगा दिए, मैं थोड़ी देर में दिखाता हूँ और पहले भाई ये लगा देता हूँ क्योंकि इसको लगाना ज़रूरी है और एमओ तो बिल्कुल ही बनाना ज़रूरी है क्योंकि भाई उसके बिना भाई वो फायर क्या करेंगे, इसलिए। वैसे है बट ज़्यादा नहीं है, I think so forty seven thirty seven के अराउंड है सब में, इसलिए। तो आप भी फाइनली भाई ये बना लेते हो। और आज भाई मुझे एंक्लो को भी टेम करना है और एक और टेरेट बनानी है और काफ़ी कुछ करना है, मीन्स मुझे पता नहीं क्या क्या करना है। बेसिकली भाई मैंने प्लान बनाया था बट मुझे अभी याद नहीं, काफ़ी कुछ करना है। तो अभी भाई ये बना लेते हैं और ट्रांसफ़र भी कर लेते हैं जल्दी से। पहले तो ट्वेंटी टू, ओके ओके तो अभी देख लो भाई थर्टी सेवन ही एमओ है, इसलिए भाई मुझे बनाना था, तो भाई मैं इधर ट्रांसफ़र कर देता हूँ। और एक पीछे भी टेरेट है जिसमें कम एमओ है और इस वाले में आई थिंक सो नाइन्टी एट था जो अगले वाला था। तो हमारे पास तीन टेरेट है, एक वोल्ट है, तो काफ़ी बढ़िया है। तो अभी एक और टेरेट मुझे बनाना है बट वो थोड़ी देर बाद बनाऊंगा। एटी सेवन इधर है बट कोई नहीं, चलो तो अभी आसानी होगी भाई, कोई भी बंदा इजीली रेड नहीं कर पाएगा। अगर होगा तो भाई मैं ऑनलाइन ही हूँ, तो भाई इधर बॉडी ऐसे ही घूमती रहती है, मीन्स इधर भाई कोई भी किधर भी ऑफलाइन चला जाता है, टेरेट है इसलिए। तो अभी थोड़ा सा भाई मैं फ्लिंट फार्म कर लेता हूँ क्योंकि भाई मुझे गन पाउडर बनाना है, क्योंकि भाई मेरे पास चारकोल काफ़ी ज़्यादा है, मीन्स हमारे पास स्पार्क पाउडर ही नहीं है जिससे भाई गन पाउडर बना सके इसलिए। और अभी भाई मैं जल्दी से फार्म कर लेता हूँ और उसमें से भाई मुझे एमओ बनाना है, इसलिए भाई मैं फार्म कर रहा हूँ। और उसके बाद टेरेट बना लेंगे, मीन्स ये फार्म करने के बाद भाई मैं रख दूंगा, उसके बाद मैं, मैं टेरेट बनाने के लिए जाऊंगा और उसके बाद देखेंगे क्या करना है, क्योंकि भाई मुझे एंक्लो टेम करना है तो soothing बाम चाहिए होगा, जिसके लिए भाई मुझे फार्म करना पड़ेगा skyload के हो या हंटर के हो कुछ भी। तो भाई मैं skyload के भी फार्म करूंगा क्योंकि भाई वो नज़दीक है और इजीली हो जाएगा और बेस भाई इधर ही है, तो भाई आर्जेंटेविस को भी कोई नुकसान नहीं होगा इसलिए। तो अभी फाइनली भाई अभी टेरेट बना लेते हैं क्योंकि भाई अभी काफ़ी ज़्यादा सामान हो गया है, देख लो वन फिफ्टी अराउंड भाई सीपी हो गया है। और भाई हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक तो काफ़ी ज़्यादा, और भाई मैं सिलिका पल्स फार्म करके लेके आया हूँ। और अभी भाई मेटल चाहिए तो भाई मेटल भी ट्रांसफ़र कर लेता हूँ, वो भी हमारे पास है। बट ये लेग इसलिए हो रहा भाई मैं बता देता हूँ क्योंकि काफ़ी बंदे बोल रहे हैं भाई अभी न्यू फ़ोन ले लो, बट लेग इसलिए हो रहा है क्योंकि भाई सर्वर में जब भी ज़्यादा बंदे हो जाते हैं ना तब भी भाई एफ पी एस ड्रॉप होता है और भाई इसमें थोड़ा सा भाई डिवाइस का भी फॉल्ट है, तो भाई एफ पी एस ड्रॉप ज़्यादा होता नहीं, इसलिए भाई लेग हो रहा है। ओके 75 सी पी बन रहा है अभी, काफ़ी बढ़िया चल रहा है अभी तक तो। और ये भी ले लेता हूँ क्योंकि भाई ये लास्ट वाला टेरेट बना लेते हैं। ओके तो अभी फाइनली भाई ये टेरेट बन गया है और इसके लिए भाई एमओ भी बना लेता है। आई थिंक सो भाई 30 के आसपास एमओ बन जाना चाहिए, क्योंकि भाई ओके 36 बन रहा है, बट 25 इजीली हो जाएगा क्योंकि भाई 25 इंटू फाइव हो रहा है, तो भाई इतना तो भाई चाहिए नहीं होगा। तो अभी ये बना लेते हैं जल्दी से। ओके तो अभी इसको पुट कर देते हैं अपना टेरेट, और अभी भाई चारों ओर से अपना बेस सुरक्षित हो गया है, तो अभी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर होगी तो भाई हमारी वाट लग जाएगी, क्योंकि भाई काफ़ी मेहनत लगी है और काफ़ी दिनों खेल रहा हूँ तब भी भाई इतना हुआ है। बट कोई नहीं, चलो अगर भाई डिस्ट्रॉय हो जाता तो और मज़ा आएगा भाई दूसरे बेस पे रेड करने में और सब में। तो अभी भाई इसमें भी ट्रांसफ़र कर देता हूँ, क्योंकि भाई इसमें तो भाई देख ही लो एमओ आप लोग, और इसमें ज़्यादा चाहिए होगा क्योंकि भाई आगे है ना, इसलिए भाई उधर से कोई भी बंदा रन करके आ सकता है इसलिए। तो अभी भाई मुझे एयर कंडीशनर भी बनाना है, तो उसके लिए चलते हैं मेटल फार्म करने के लिए। तो अभी भाई मैं मेटल फार्म करने के लिए आया हूँ क्योंकि भाई मुझे एसी बनाना है जो भाई एयर कंडीशनर इधर, क्योंकि भाई मुझे अभी ब्रीड करना है अभी फाइनली। और हमारे पास एक एग है तो उसको भाई मुझे हेज करना है, इसलिए भाई मैं अभी कर रहा हूँ मेटल फार्म, क्योंकि भाई अभी मुझे मेटल चाहिए होंगे। हमारे पास एंक्लो नहीं है, इसलिए भाई मैं ऐसे पिकेक्स से कर रहा हूँ, और वैसे भी मैं, मैं अकेला हूँ इसलिए भाई मैं ऐसे ही फार्म करता हूँ। तो अभी जल्दी से फार्म करके इसको ट्रांसफ़र करते थे और उसके बाद हम एयर कंडीशनर बनाते हैं। तो भाई मेटल फार्म करके डाल दिया। तो अभी भाई एग ले लेते हैं, फर्टिलाइज एग भाई, जिसको भाई मुझे एज करना है। और भाई मैंने दो ऑलरेडी एयर कंडीशनर बना रखे हैं, एक लास्ट वाला बना लेते हैं क्योंकि भाई मेटल कम पड़ रहा था इसलिए भाई मैं लेने गया था। और अभी भाई इसको भी एडजस्ट कर देते हैं, मीन्स इधर ही आई थिंक सो आ जाएंगे, बाहर मुझे नहीं लगाना क्योंकि भाई कोई भी बंदा आएगा ना तो भाई वो आरजी को मार देगा। और इसको पहले हटा लेते हैं क्योंकि भाई खेलने आया था तब भी बाहर था, ये बंदा अंदर आ गया, क्या कर रहा है मुझे पता नहीं कुछ भी। बट कोई नहीं, चलो अभी भाई इसको लगा देते हैं अपना एयर कंडीशनर को। ओके तो अभी ये भी पुट कर देते हैं। ओके भाई मुझे हिलने ही नहीं दे रहा था ये साला, बट कोई नहीं, चलो अभी फिर से भाई इसको लगा देते हो। और भाई मुझे उधर नहीं जाना, फिर भी क्यों लेके जा रहा है, तो उधर एक करते हैं। आई थिंक सो भाई तीन आ जाएंगे इजीली। और आर्जेंटेविस हैच होने के बाद थोड़ा सा दिक्कत होगा मुझे ऐसा लग रहा है, बट इसके अलावा कोई अच्छी प्लेस नहीं मुझे दिखाई दे रही, इसलिए भाई मुझे इधर ही पुट करना है। तो अभी ये भी इधर लगा देते हैं फाइनली, तो और अभी इधर डाल देते हैं एज का होने के लिए, क्योंकि हमारे पास अब पहले से ही फर्टिलाइज एग था काफ़ी दिनों पहले। और अभी इसको हैच होने देते हैं, उसके बाद ही आते हैं थर्टी फाइव मिनट के बाद।
तो अब भी फाइनली भाई हैच हो गया और भाई ट्विंस निकले तो काफ़ी बढ़िया है। और भाई दोनों की हेल्थ भाई 2400 है और इसका मिली डैमेज 290 है और इस वाले का मुझे याद नहीं अभी, बट काफ़ी बढ़िया है दोनों भाई। मैं थोड़ी देर बाद आया था बट कोई नहीं, चलो अब तो हमारे टीममेट ने भाई इसको क्लेम कर लिया था तो अच्छी बात है। और भाई इसमें कोई भी म्यूटेशन नहीं है क्योंकि भाई निकलेगा ही नहीं है, पहली बार है इसलिए। तो अभी भाई मैं skyload के करने के लिए जाता हूँ क्योंकि भाई मुझे soothing बाम चाहिए इसलिए, तो फार्म करना ज़रूरी है, हंटर के पे तो जाना ही नहीं है बिल्कुल इसलिए। तो अभी भाई इधर आया हूँ और वेट कर रहा हूँ क्योंकि भाई अपना टीममेट भाई एक बार लेके गया है इधर से आर्टिफैक्ट, इसलिए भाई मैं वेट कर रहा हूँ इसको आने का। और देखते हैं भाई कितनी बार में हो जाता है। और ये तो पहली बार ही मेरा हो रहा है तो भाई इसको लेते हैं और जल्दी से ट्रिब्यूट करने के लिए चलते हैं और आराम से चलते हैं क्योंकि भाई एस एन एन वाला है। ओके तो भाई इसको ट्रिब्यूट करते हो और अपना भाई टीममेट तो पहले ही चला गया भाई, कितना जल्दी है इसको मुझे पता नहीं। तो अभी भाई इसको ट्रिब्यूट कर लेते हैं, I think so आ जाना चाहिए क्योंकि काफ़ी दिनों से नहीं की तो भाई कुछ कह भी नहीं सकते, आता है नहीं आता। ओके आ गया पहली बार में भाई, क्या ही खतरनाक चीज़ है। ओके तो अभी भाई एंक्लो को ढूंढ के भाई इसको अनकॉन्शियस करके इसको भी टेम कर लेते हैं क्योंकि भाई मुझे एंक्लो चाहिए और मोनिल थोड़ी देर बाद आएगा ऑनलाइन तब भी। ओके तो भाई इसको अभी टेम कर रहा हूँ और ये थोड़ी देर में हो जाएगा। और मोनिल अभी ऑनलाइन आ गया बट वो बंदा भाई किधर ही स्पॉन हुआ मुझे पता नहीं। तो अभी भाई उसको तो टीम में तो ले लिया, मैं इससे पहले से ही ट्राइब में है। तो अभी इसको भाई मैंने बोल दिया इधर स्पॉन हो जाए आइस बायो में, क्योंकि भाई वो बंदा भाई हंटर के के पास स्पॉन हुआ, पता नहीं कैसे भाई वो बंदा नशे करके रखता है। बट कोई नहीं, चलो इधर अभी स्पॉन होता है और इसको पहले टेम कर लेते हैं। तो अभी ये टेम होने ही वाला हो। ओके हो ही गया भाई, क्या ही बोलूँ। वैसे भाई इतना ज़्यादा हाई लेवल का नहीं है बट इतना लेवल तो चलेगा ही अभी तो, क्योंकि भाई ये मीडियम में है तो भाई ज़्यादा हाई लेवल का मिलता भी नहीं है मुझे। और भाई मिला तो भाई ज़्यादा टाइम, ओके किधर गया भैंस क्या भाई मैं तो डर गया था। तो भाई हाई लेवल का चाहिए तो भाई ढूंढना पड़ता है और मुझे पसंद नहीं है, इसलिए भाई मैं ये लेके आया और इसको टेम कर लिया। और अभी थोड़ी देर में फार्म करने के लिए चलते हैं। ओके तो भाई मैं ये चीज़ दिखा देता हूँ, मैं अपना बेस अपडेट कर देता हूँ क्योंकि भाई मैंने पहले ही बना रखा था जो क्या बोलते हैं अपना फाउंडेशन और सब, क्योंकि भाई मुझे रिप्लेस करना था इसलिए मेटल का, क्योंकि अगर स्टोन का होगा तो भाई कोई भी एक रॉकेट लॉन्चर से भाई कितना भी टरेट लगा लो भाई कुछ भी काम नहीं आएगा इसलिए। तो अभी तो इतना ही हुआ, बट मैं धीरे धीरे करके पूरा, अबे इधर नहीं लगना था, बट मैं धीरे धीरे करके पूरा बेस अपडेट कर दूंगा। पहले तो भाई ये एट वॉल लगा लेते हैं और नीचे ही लगाने वाला हूँ क्योंकि भाई ऊपर का अभी कुछ काम नहीं है। ओके इधर भी लगा देते हैं क्योंकि भाई ये पूरा नहीं होगा मुझे पता है, क्योंकि I think so two by four का बेस हो गया। अभी देख लो भाई इधर भी दो बाई दो का एक और मैंने बनाया था एयर कंडीशनर और फैब्रिकेटर के लिए। तो अभी इसको काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन लग रहा है भाई ऐसे।
बट कोई लगाना तो पड़ेगा हमें मेटल का पूरा। तो अभी भाई मैं सीलिंग भी लगा दूंगा और डोर भी लगा दूंगा। तो इधर अभी फार्म करने के लिए आए हैं, जो हमारा पीछे ही पड़ता है, मीन्स जो हमारा बेस है उसके पीछे ही भाई ये अब मेटल मिल जाते हैं हमें इजीली, तो ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होती। और ये थोड़ा सा ग्लिच है पता नहीं इस सर्वर में, क्योंकि जब भी, भी ग्रैब करके भाई इसको फार्म करने के लिए चलते हैं ना, तभी भाई ये फार्म ही नहीं होता। एक बार तो भाई मुझे ड्रॉप करके फार्म करने देना पड़ता है, उसके बाद ही शुरू होता है फार्म करना। तो अभी भाई जल्दी से फार्म कर लेते हैं मैं और मोनिल, और उसके बाद ही मिलते हैं। और थोड़ा सा और मेटल फार्म करने के लिए जाने वाले हैं, तो इधर ही अपना एपिसोड ख़त्म करते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड इस चैनल को सब्सक्राइब करना। तो अभी हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.